बड़े अजीब से हैं रिश्ते आजकल, फुर्सत में सब हैं पर वक्त किसी के पास नहीं। मैं Jay Uttrani स्वागत करता हूं आपका GATE Maths Trick के एक और वीडियो लेक्चर में, जिसमें कि आज हम एक three cross three matrix given है, इसमें eigen values निकालना सीखेंगे। eigen values पे और मैट्रिक्स की ट्रिक्स पे मैंने और भी कई सारे वीडियो दे दिए दिए हैं, आप playlist में चेक करना। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन, समझते हैं क्या है और इसको ट्रिक की हेल्प से कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए, the eigen values of the following matrix are, ये थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है ना, इसमें हमको eigen values निकालना है। क्या है, minus one three five minus three minus one six zero zero three. ठीक है, eigen values निकालना हो ना तो आप एक काम किया करो, पूरा मैट्रिक्स ध्यान देने की जरूरत नहीं है, केवल आप डायगोनल एलिमेंट पे ध्यान दिया करो। ठीक है, ज़्यादातर केस में, है ना, पूरी भी आप देखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों, अभी हम डिस्कस करेंगे। देखिए ये डायगोनल एलिमेंट है, क्या है, minus one minus one three. ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन भी दे रखा है, है ना, ये चार ऑप्शन है, इन चारों में से कोई ना कोई आंसर होगा। भाई कुछ स्टूडेंट होंगे वो क्या करेंगे, वो कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन बनाएंगे। होता क्या है, ठीक है, क्या होता है, mod of A minus lambda I, है ना, इसको इक्वेट टू जीरो करेंगे। जितने के ऑर्डर की आपकी मैट्रिक्स है, मतलब थ्री क्रॉस थ्री की है, ये थ्री क्रॉस थ्री की है ना, तो लेमडा में क्यूबिक इक्वेशन बनेगा, मतलब लेमडा क्यू और यहाँ पे कुछ होता होगा, इसको आप इक्वेट टू जीरो करोगे, लेमडा की थ्री वैल्यू मिलेगी, lambda one lambda two lambda three, यही आपका क्या होता है, eigen value जो होता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस से अगर आप करने जाओगे तो पाँच से दस मिनट आपका टाइम लग जाएगा। तो हम क्योंकि कंपटीशन में टाइम कम होता है तो हम इस प्रोसेस का बात ही नहीं करेंगे, है ना। ये तो मैंने कैसे निकाला जाता है उसको बताने के लिए मेथड वन आपको बता दिया। ठीक है, हम इसकी बात नहीं करेंगे। अब एक प्रॉपर्टी और जानते हो, eigen values की पूरी आप प्रॉपर्टी पढ़ोगे तो उसमें काफ़ी सारे प्रॉपर्टीज रहती हैं। क्या होता है कि summation of all lambdas, all lambdas कहने का मतलब कि जहाँ पे अगर थ्री क्रॉस थ्री का है तो आप जान रहे हो तीन eigen value आएंगे, lambda one lambda two lambda three, है ना। तो इस केस में तीन लेमडा की बात कर रहे हैं, lambda one lambda two lambda three. Four cross four का है तो चार लेमडा आ जाएंगे, मतलब चार eigen value जाएंगे। टू क्रॉस टू का है तो दो आएंगे। ठीक है, और ये क्या होता है, summation of all diagonal elements. ठीक है, डायगोनल एलिमेंट के सम के बराबर, है ना, उसके eigen values का सम होता है। ठीक है, अच्छा हम एक बात ये भी जानते हैं कि अगर eigen values कॉम्प्लेक्स में आ रहा है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, अगर Eigen values कॉम्प्लेक्स में आ रहा है तो वो हमेशा पेयर में आता है, है ना। जैसे तीन आइगन वैल्यूज आनी है तो हमेशा तीन आइगन वैल्यूज आने में मतलब तीनों कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं आ सकते, क्योंकि पेयर में आने का मतलब इसी फॉर्म में होगा ना, ए प्लस आई बी के फॉर्म में आएगा, और दूसरा क्या होगा, है ना, ए माइनस आई बी होगा, ठीक है, इसका कॉन्जुगेट टाइप का होगा, है ना। पेयर में आने का मतलब कि एक का अगर formation A plus I B का है तो दूसरे का ए माइनस आई बी का होगा, ठीक है। अब ये नहीं कि तीनों अलग अलग आ जाए, कभी नहीं आ सकता। हमेशा जब भी कोई कॉम्प्लेक्स में अगर आइगन वैल्यू जाएगा तो वो पेयर में आएगा। मतलब ये कंफर्म हो गया कि यहाँ पे तीन अगर आ रहे हैं तो वो दो कॉम्प्लेक्स होते होंगे और एक क्योंकि अकेले पेयर में तो आ नहीं सकता तो एक रियल होता होगा, ठीक है। अब ऑप्शन देखें, इसमें तो तीनों कॉम्प्लेक्स हैं, ये नहीं होगा, यहाँ से तो कंफर्म हो गया, ठीक है, ये भी नहीं होगा, ये भी कंफर्म हो गया, ठीक है। अब इस प्रॉपर्टी का तो हमने यूज कर लिया कि भाई तीन है, तीनों पेयर में, मतलब तीन आ रहे हैं तो दो पेयर में आएगा, एक रियल आएगा, ठीक है। तो इसमें क्योंकि तीनों कॉम्प्लेक्स थे तो ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गया। अब क्या बचा, अब एक प्रॉपर्टी और है ना, summation of lambda equal to summation of diagonal element. Diagonal element का समेशन आप करो, क्या आ रहा है, minus one minus one minus two plus three, तो क्या आ रहा है, प्लस वन आ रहा है। अब अच्छा सम करके देखो, प्लस वन कहीं पे आ रहा है क्या, है ना। जब आप इसको सम करोगे तो ये थ्री और ये थ्री कितना हो गया, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, है ना, ट्वेल्व और ये प्लस फाइव आई और minus I, twelve plus four I, ठीक है, ये तो वन के बराबर होगा नहीं, मतलब ये भी नहीं होगा। अब इसमें आप सम करो, माइनस वन माइनस वन कितना हो गया, माइनस वन माइनस वन क्या हो गया, माइनस टू और ये प्लस थ्री प्लस वन और ये plus three I minus three I cancel हो गया। और वैसे भी यहाँ पे भी आप देख सकते हो, अगर आप इसी का अप्लाई कर देते केवल समेशन ऑफ ऑल लैम्डास नहीं करते तो ये पेयर में आया है, है ना, कॉम्प्लेक्स जो मैंने कहा कि जो कॉम्प्लेक्स पेयर में आने चाहिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स पेयर में नहीं है, ठीक है। केवल आप इसका भी यूज करके डायरेक्ट निकाल सकते थे, अगर आप सम नहीं करते तो भी काम चल जाता, ठीक है। ये आप देख सकते हो कि A plus I B A minus I B के फॉर्म में, मतलब ये ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, ये आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।